तो बच्चों गेट एक्साइटेड, आज एक अमेजिंग राइड आपके साथ होने वाली है, उस राइड का आपको हिस्सा बनना है। आज ही मैं प्रेडिक्ट कर रहा हूं कि ये सीरीज यही सेम नाम से और जगह भी कुछ ही समय बाद आ जाने वाली है। तो मिनी शॉर्ट सीरीज में फंडा ऐसा है कि यहाँ पे पूरे चैप्टर का जो समरी है वो आपको वन शॉट में मिलने वाला है। पूरे चैप्टर के की पॉइंट जो है वो बहुत ही लिमिटेड समय में, यानी 10 टू 15 मिनट्स हो सकता है, कभी-कभी 20 मिनट्स में आपको पूरे चैप्टर का रिवीजन हो जाएगा। यानी किसी भी मॉक टेस्ट को देने से पहले, बोर्ड एग्जाम देने से पहले, neet का मॉक टेस्ट देने से पहले, jee का मॉक टेस्ट कुछ भी देने से पहले या इवन चैप्टर वाइज टेस्ट देने से पहले आप इस पर्टिकुलर छोटे से वीडियो का हेल्प ले पाएंगे। हेलो बच्चों, welcome to ATP star Kota. कैसे हैं आप सब? होपिंग that आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे। तो यार आप सभी ने टाइटल एंड थंबनेल तो देख ही लिया होगा। बहुत सारे स्टूडेंट्स जानना चाह रहे होंगे कि सर ये मिनी शॉर्ट सीरीज क्या है। तो बच्चों गेट एक्साइटेड, आज एक अमेजिंग राइड आपके साथ होने वाली है, उस राइड का आपको हिस्सा बनना है। देखिए जैसे कि आप सभी को ऑलरेडी पता ही है, हम लोग आपके लिए यूट्यूब पे सबसे पहले तीन साल पहले लेकर आए थे वन शॉट सीरीज, जो आज भी वन ऑफ द बेस्ट है, जिसका कंटेंट आज भी हजारों लाखों स्टूडेंट्स यूज करते हैं, all the JEE as well as NEET aspirants. उसी के कंटिन्यूएशन में आज जो सीरीज आपके लिए हम लेकर आ रहे हैं, जिसको हम शुरू कर रहे हैं, इसका नाम है मिनी शॉर्ट सीरीज। अब ये मिनी शॉर्ट क्या है? देखिए अब हम इसको लेकर आ रहे हैं तो आप जानते ही हैं कि आज ही मैं प्रेडिक्ट कर रहा हूं कि ये सीरीज यही सेम नाम से और जगह भी कुछ ही समय बाद आ जाने वाली है। लेकिन ये मान लीजिए जो कंटेंट हम लेकर आने वाले हैं, क्योंकि हम ही इसके इन्वेंटर हैं, तो जो कंटेंट हम लेकर आने वाले हैं, जो आज आपको मिलने वाला है, वो बहुत ही मज़ा आने वाला है उसमें, है ना बच्चों। तो मिनी शॉर्ट सीरीज में फंडा ऐसा है कि यहाँ पे पूरे चैप्टर का जो समरी है वो आपको वन शॉट में मिलने वाला है, बहुत ही कम समय में मिलने वाला है। जैसे वन शॉट सीरीज जो हम लेकर आए हुए हैं, जिसका प्लेलिस्ट ऑलरेडी अवेलेबल है हमारा atp star Kota चैनल पे, वहां पे हम क्या करते थे, पूरे चैप्टर का डिटेल्ड रिवीजन हम कराते थे विद इन लिमिटेड टाइम, यानी एक या दो घंटे में पूरा चैप्टर रिवाइज हो जाता था। कुछ कुछ चैप्टर तो 40-45 मिनट्स में रिवाइज हो जाते थे। ये मतलब है ओरिजिनल वन शॉट रिवीजन का। One shot is used for revision. अब यहां पे मिनी शॉट की अगर बात करें तो इसका प्राइमरीली यूज ये है कि पूरे चैप्टर का समरी, पूरे चैप्टर के की पॉइंट जो है वो बहुत ही लिमिटेड समय में, यानी 10 टू 15 मिनट्स हो सकता है, कभी-कभी 20 मिनट्स में आपको पूरे चैप्टर का रिवीजन हो जाएगा। यानी किसी भी मॉक टेस्ट को देने से पहले, बोर्ड एग्जाम देने से पहले, neet का मॉक टेस्ट देने से पहले, jee का मॉक टेस्ट कुछ भी देने से पहले या इवन चैप्टर वाइज टेस्ट देने से पहले आप इस पर्टिकुलर छोटे से वीडियो का हेल्प ले पाएंगे। और इसका जो पीडीएफ है, जो पूरा डिटेल्ड पीडीएफ है बच्चों, वो भी आपको हम शेयर करने वाले हैं। कहां पे शेयर करने वाले हैं? जो atp star Kota का टेलीग्राम चैनल है बच्चों, jee का भी है, neet का भी है, उस टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लीजिएगा। वहां पे मैं पीडीएफ आपको अपलोड कर दूंगा और बाकी टीम भी जो भी वीडियो बनाएगी, जो भी फैकल्टीज बनाएंगे, वहीं पे अपलोड होगा। तो टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना सभी के सभी, है ना। डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है।
है ना बच्चों? तो बहुत बहुत मजा आने वाला है। Hoping that you all are excited for mini short. And बच्चों इसमें आप सभी का सपोर्ट बहुत जरूरी है, क्योंकि जितना मोटिवेशन हमें आपके सपोर्ट से, प्यार से मिलता है, उतना ही अच्छा कंटेंट लाने का हमारा मन करता है। तो आप सभी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और जितना ज़्यादा शेयर कर सकते हैं उतना शेयर भी करें। आपके कमेंट्स भी अगर कंटेंट को देख के आपका you know दिल आपको फील हो कि यार कुछ अमेजिंग ही हम लेकर आए हैं, तो आप कमेंट करके दिल खोल के लिखिएगा, ताकि हमें मोटिवेशन मिले यार, हमें पता लगे कि आपको ATP star Kota टीम से कितनी, कितना प्यार है। ओके बच्चों, करोगे ना? तो एक्साइटेड हो सभी के सभी, मैं भी आप सभी के लिए एक्साइटेड हूँ। तो बच्चों आज का जो ये मिनी शॉट है, इसमें हम बात करने वाले हैं कॉमन नेम्स के बारे में। organic chemistry के जो भी कॉमन नेम्स हैं, जो भी मेजर कॉमन नेम्स हैं, आज हम यहाँ देखने वाले हैं। अराउंड हंड्रेड कॉमन नेम्स आज हम देख, देखने वाले हैं बच्चों, तो बहुत मजा आने वाला है और उनको एक सीक्वेंस में देखेंगे। इस पूरे कॉमन नेम्स के मिनी शॉर्ट को हमने वेरियस कैटेगरीज में डिवाइड किया है। यानी सबसे पहले जो मेनली कॉमन नेम एल्केन्स के हैं वो लेंगे, फिर एल्कीन्स के लेंगे, फिर एल्काइंस के लेंगे, अल्कोहल के, कार्बोक्सिलिक एसिड के, एरोमेटिक कंपाउंड्स के। इस तरीके से हमने वेरियस ग्रुप्स बनाए हैं, वेरियस कैटेगरीज बनाई हैं, है ना। तो शुरू करें। So guys let us start with the, सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं क्योंकि देखिए लिस्ट जो है इसमें बहुत सारे कॉमन नेम्स है, तो वो सीक्वेंस सामने रखना पड़ेगा, तो मुझे भी एक बार तो देखना पड़ेगा, राइट। तो सबसे पहले ग्रुप ए की बात करते हैं। यहाँ पे हमारे सामने एल्केन्स है बच्चों। तो एल्केन्स में अगर बात करें तो एल्केन्स में सबसे पहले हम बात कर रहे हैं आइसो ग्रुप के बारे में। देखिए आइसो ग्रुप क्या होता है बच्चों? आइसो ग्रुप जो होता है इसका बहुत यूज होता है। Isopentane, isobutane, isobutyl alcohol, iso बहुत ही कॉमनली यूज होता है। आइसो में क्या होता है, जो सी एच ग्रुप होता है उस पर दो मिथाइल जुड़े होते हैं। ये सबसे स्मॉलेस्ट आइसो ग्रुप होता है, यानी आइसो ग्रुप में कितने कार्बन होते हैं? तीन कार्बन्स होते हैं। तो सी एच पे दो मिथाइल है तो वो आइसो है। तो आइसोपेंटेन में टोटल पांच कार्बन आएंगे with iso group. Iso group आप समझ रहे हैं, सी एच पे दो मिथाइल यहां पे होंगे। अब यहां पे आइसो ग्रुप में एक हमारा एक्सेप्शनल एग्जाम्पल भी होता है जिसको बोलते हैं आइसो ऑक्टेन, जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा। दिखाई दे रहा है आइसो ऑक्टेन। आइसो ऑक्टेन का जो स्ट्रक्चर है वो थोड़ा डिफरेंट सा स्ट्रक्चर है, ये आपको याद होना चाहिए, इससे कभी-कभी क्वेश्चन बन सकता है। नेक्स्ट की अगर हम बात करें तो ये होता है नियोपेंटेन। देखिए नियो जो ग्रुप है, नियो का मतलब होता है नया, ठीक है। और नियो ग्रुप की अगर हम बात करें तो एक ही कार्बन पे यहाँ पे जो होता है चार चार मिथाइल ग्रुप जुड़े हुए हैं, राइट। तो नियोपेंटेन के अंदर एक ही कार्बन पे जब चार मिथाइल जुड़े होंगे तो टोटल कार्बन कितने हो जाएंगे, पांच। Hence it is neopentane. चलो बच्चों अब इससे आगे चलते हैं, let's move on to the alkene. Alkene में जो पहला एग्जाम्पल आपके सामने पेश किया गया है स्क्रीन पे बच्चों, वो है एलीन। एलीन जो होता है इसका मॉलिक्यूलर फार्मूला होता है सी थ्री एच फोर, और उससे एक बार सवाल भी आया था कि कार्बन एटम्स की हाइब्रिडाइजेशन क्या होगी। तो कार्बन एटम्स की हाइब्रिडाइजेशन बीच वाले कार्बन की sp आती है और कॉर्नर वालों की sp2 आती है। एलीन होता है और उसमें जो कॉर्नर वाले कार्बन्स होते हैं वो उनके जो एटम्स होते हैं वो म्यूचुअली परपेंडिकुलर प्लेन में रहते हैं। बच्चों इससे अगला जो एग्जाम्पल हमारे सामने है वो है आइसोप्रीन। आइसोप्रीन बहुत ही फेमस एग्जाम्पल है जो एक कॉन्जुगेटेड एल्कीन है। आइसोप्रीन किसका मोनोमर होता है ये आपको पता होना चाहिए। यस, इससे बहुत ही फेमस पॉलीमर बनता है जो होता है, क्या होता है, नेचुरल रबर बच्चों। तो नेचुरल रबर जो होता है उसका जो मोनोमर होता है वो होता है हमारा आइसोप्रीन। अब इसके बाद एल्काइंस। एल्काइंस में बहुत ज्यादा कॉमन नेम्स नहीं है, एक ही सबसे इंपॉर्टेंट है जो है acetylene, H C triple bond C H. अब चलते हैं ग्रुप डी में। ग्रुप डी में सबसे पहले एल्काइल हैलाइड है। एल्काइल हैलाइड में जब एक ही कार्बन पे दो हेलोजन आए, जब एक ही कार्बन पे दो हेलोजन आए तो ये होता है जेम डाई हैलाइड, जेमिनल, यानी एक ही कार्बन पे दो Cl। अगले एग्जांपल में आप देख सकते हो कि अगल बगल वाले कार्बन पे हेलोजन जुड़ा है। जब एडजेसेंट एटम्स पे हेलोजन जुड़ा होगा तो इसको हम बोलते हैं vicinal dihalide. It is a type of vicinal. तो जेम और विस अपने को पता होना चाहिए बच्चों। अब इसके बाद नेक्स्ट is CCl4, ये सभी को पता है, carbon tetrachloride. The next one is chloroprene. Chloroprene को कंपेयर करेंगे आप किससे, आइसोप्रीन से। देखिए क्लोरोप्रीन में जहां पे आइसोप्रीन के अंदर मिथाइल था वहीं पे क्लोरीन आ गया है, ध्यान से नोटिस करिए। और ये क्लोरोप्रीन कहां यूज होता है? यस बच्चों, ये हमारा रबड़ के अंदर यूज होता है। ये रबड़ कौन सी बनती है? सिंथेटिक रबड़ इसके अंदर बनती है। अब इसके बाद हम बात करते हैं बच्चों, नेक्स्ट हमारे सामने है अल्कोहल्स। अल्कोहल एंड ईथर हम यहाँ पे ले लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अल्कोहल्स की अगर बात करें तो पहला जो एग्जाम्पल है वो हमारे सामने है secondary butyl ether, secondary butyl alcohol. Secondary butyl alcohol में आप देख सकते हो कि OH से जुड़ा हुआ कार्बन जो है, नोटिस करिएगा इन सारी बातों का, है ना, जो जो मैं बता रहा हूं साथ में, और फोकस के साथ पूरे वीडियो को एंड तक देखिएगा, मजा आ जाएगा आप सभी को, है ना। तो यहाँ पे सेकेंडरी ब्यूटाइल में OH से जुड़ा हुआ कार्बन जो है ये क्या है, सेकेंडरी है, राइट। तो सेकेंडरी ग्रुप जो है उसमें कार्बन जो है वो मिथाइल और इथाइल से जुड़ा हुआ होगा, ये ध्यान रखिएगा। तो कोई भी सेकेंडरी नहीं आने वाला यहाँ पे, यही पर्टिकुलर एग्जाम्पल सेकेंडरी का है। नेक्स्ट हमारे पास है टर्शरी ब्यूटाइल अल्कोहल। ये टर्शरी ग्रुप बहुत ही इंपॉर्टेंट है। टर्शरी ब्यूटाइल में पहली चीज तो OH से जुड़े हुए कार्बन को देखो तुम ध्यान से, जो स्क्रीन पे दिख रहा होगा उस कार्बन का डिग्री जो है वो क्या है, थ्री है। उसके अलावा उस कार्बन पे तीन मिथाइल जुड़े हैं, तो tertiary group is very important. Tertiary group में कार्बन पे कितना मिथाइल जुड़ा होगा, तीन मिथाइल जुड़ा होगा बच्चों। और tertiary butyl alcohol, tertiary butyl chloride, tertiary butyl amine, ये टर्शरी ब्यूटाइल बहुत ही कॉमनली उपयोग किया जाता है, तो घबराने का नहीं है, मैंने तरीका आपको बता दिया है। नेक्स्ट बच्चों, इसके बाद अगर हम बात करें तो यहाँ पे हमारे पास ईथर एक और बड़ा फेमस है, वो जो है ग्लाइकोल, इथाइलिन ग्लाइकोल की अगर हम बात करें तो यहाँ पे अगल बगल वाले कार्बन पे, एडजेसेंट कार्बन पे OH OH ग्रुप होता है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे ग्लिसरॉल बहुत ही फेमस है बच्चों। ग्लिसरॉल में तीन कार्बन्स लगातार हैं, उस पर तीन OH है, ये होता है ग्लिसरॉल। ग्लाइकोल जो होता है ये सॉल्वेंट की तरह भी यूज होता है वुल्फ किश्नर रिडक्शन में। कुछ की पॉइंट्स देखिए एडिशनल होंगे जो स्क्रीन पे आपको विजिबल नहीं होंगे, तो एडिशनल पॉइंट्स आप साथ में नोट भी कर सकते हो, तो वीडियो को पॉज करके उसको नोट कर लीजिएगा, बहुत बढ़िया रहेगा आप सभी के लिए बच्चों।
इसके बाद हम बताने वाले हैं आपको एलाइल अल्कोहल। देखिए एलाइल जो पोजीशन होती है ये होती है डबल बॉन्ड के बगल वाली, यानी C H two double bond C H single bond C H two. तो ये जो सिंगल बॉन्ड CH2 वाली पोजीशन है ये है एलाइलिक पोजीशन। यहाँ पे OH लगा है तो ये हो गया एलाइल अल्कोहल। यहीं पे अगर Cl लग गया तो एलाइल क्लोराइड। तो एलाइल अपने को पता होना चाहिए। नेक्स्ट है अपना एलाइल के बाद आता है विनाइल। विनाइल के लिए विनाइल अल्कोहल के अंदर C H two double bond C H O H है। यहाँ पे जो डबल बॉन्डेड कार्बन है यही हमारी विनाइलिक पोजीशन होती है बच्चों। तो विनाइल पोजीशन पे OH आएगा तो vinyl alcohol, otherwise vinyl amine भी हो सकता है, विनाइल क्लोराइड भी हो सकता है बच्चों। अब उसके बाद next example is pinacol. Pinacol के अंदर स्ट्रक्चर आपको सभी को दिखाई दे रहा होगा। इसमें बीच वाले जो दोनों कार्बन है वहां पे ओ एच ओ एच भी लगा होता है और उन्हीं कार्बन पे दो दो मिथाइल ग्रुप भी होते हैं। इसमें बहुत ही फेमस रिएक्शन इसकी है जिसका नाम है pinacol pinacolone rearrangement. Now let's move on to the next group बच्चों, ईथर्स की बात कर रहे हैं अपन। ईथर्स में सबसे पहले आता है हमारा एनिसोल। एनिसोल जो होता है उसमें बेंजीन पे OCH3 होता है, यानी मिथॉक्सी बेंजीन होता है। नेक्स्ट होता है फिनिटोल। फिनिटोल के अंदर OCH3 के बजाय OC2H5 आता है। अब इससे आगे हम बात कर रहे हैं एल्डिहाइड। एल्डिहाइड में बहुत ही सिंपल है, सभी जानते हैं। पहला होता है एसिटल्डिहाइड। एसिटल्डिहाइड एक तरह से एसिटिक एसिड का ही डेरिवेटिव है, तो यहाँ पे CH3CHO होता है। और HCHO की बात करें तो ये होता है फॉर्मिक एसिड का डेरिवेटिव, जिसको बोलते हैं फॉर्मेल्डिहाइड बच्चों। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो यहाँ पे टर्शरी ब्यूटाइल ग्रुप पे CHO लगा है, इसको बोलते हैं पिवल्डिहाइड। क्या बोलते हैं? पिवल्डिहाइड। तो मेरे साथ साथ आप सभी बोलेंगे भी, की पॉइंट्स को लिखेंगे भी। वैसे पूरा मैं आपको पीडीएफ टेलीग्राम पे देने वाला हूं बच्चों, है ना, लेकिन जैसे कि मैंने आप सभी को बताया कि साथ साथ आपको बोलना भी है, पूरा इन्वॉल्व रहना है। ये सेशन इंटरेक्टिव होना चाहिए, ये नहीं कि बस देखते रहो उसके देखते रहो, देखते रहने से मजा नहीं आएगा, है ना। चलो बच्चों, now let's move on to the next type of aldehyde, जो है एक्रल्डिहाइड, है ना। एक्रल्डिहाइड या इसको एक्रोलिन भी बोलते हैं। यहाँ पे विनाइलिक पोजीशन पे CHO जुड़ा है। विनाइल पोजीशन याद आया, मैंने बताया था अभी थोड़ी देर पहले, CH2 double bond CH वाली पोजीशन पे CHO आ जाता है। इसके बाद अगर हम बात करते हैं क्रोटोन एल्डिहाइड, क्रोटोन में क्या होता है, विनाइलिक पोजीशन पे एक और CH3 आ जाता है, यानी एक CH3 extra आते ही ये विनाइल से क्या बन जाता है, एक्राइल से क्या बन जाता है, क्रोटोन, क्रोटोन एल्डिहाइड। नेक्स्ट हमारे पास ग्लायोक्सल है। ग्लायोक्सल है CHO CHO, CHO CHO जुड़े होते हैं बच्चों, और एक ग्लायोक्सल एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन में बनता है। बेंजीन का जब ओजोनोलाइसिस करते हैं रिडक्टिव, तब बच्चों ये बनता है ग्लायोक्सल। चलिए अब अगली कैटेगरी में चलते हैं कीटोन। कीटोन में पहला तो एसीटोन होता है जो बहुत ही फेमस है, C S three C double bond और सी एस थ्री। लेकिन उससे अगला जो होता है ये काफी फेमस है, इससे jee main में क्वेश्चन आ भी चुका है और ये एनसीईआरटी में दिया भी हुआ है कॉमन नेम, वो है मेसिटिल ऑक्साइड। मेसिटिल ऑक्साइड एक अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड कीटोन है बच्चों, और ये अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड कीटोन जो है ये हमारा एल्डोल कंडेंसेशन में बनता है। किसका एल्डोल कंडेंसेशन में बनता है सोच सकते हो क्या? ये बनता है कीटोन के, एसीटोन के एल्डोल कंडेंसेशन में। चलिए अब चलते हैं इससे आगे और कार्बोक्सिलिक एसिड देखते हैं। बहुत सारे कार्बोक्सिलिक एसिड हैं जिनके कॉमन नेम्स होते हैं, जैसे कि फॉर्मिक एसिड। फॉर्मिक एसिड होता है सिंगल कार्बन वाला एसिड, सबसे छोटू acid H C double O H. Next अगर बात करें एसिटिक एसिड में दो कार्बन्स होते हैं, तो C H three C O O H is acetic acid. Vinegar में ये का ये बहुत एसेंशियल कंपोनेंट होता है विनेगर, है ना, सिरका जिसको हिंदी में बोला जाता है बच्चों। नेक्स्ट अगर बात करें तो अगर पांच कार्बन आ जाते हैं, यानी पेंटेनोइक एसिड को वेलेरिक एसिड भी बोला जाता है, है ना, तो पांच कार्बन आ जाए तो एक कॉमन नेम है वेलेरिक एसिड। एल्डिहाइड में अगर यही आएगा तो उसको वेलेरल्डिहाइड बोल दें, बोल देंगे अपन, है ना। नेक्स्ट अगर यहीं पे छह कार्बन आ जाते हैं, यानी हेक्सेनोइक एसिड की अगर हम बात करें तो इसको कैप्रोइक एसिड भी बोलते हैं। बोलो सभी, क्या बोलते हैं इसको? कैप्रोइक एसिड भी इसको बोलते हैं बच्चों। अब इसके बाद वही विनाइलिक पोजीशन पे सी एच ओ अगर सी ओ ओ एच आ जाए तो उसको बोलते हैं एक्रिलिक एसिड। क्या बोलते हैं? Acrylic acid. और यहीं पे अगर एक और कार्बन आ जाए, जुड़ जाए, तो क्या हो जाएगा? वो क्रोटोनिक एसिड हो जाएगा, है ना। नाउ दूध में लैक्टिक एसिड होता है बच्चों, दूध में भी एसिड होता है, है ना। लैक्टिक एसिड में क्या होता है, एक ही कार्बन पे सी ओ एच भी आता है और उसी कार्बन पे ओ एच भी आता है और उसी पे मिथाइल भी होता है। तो C H three C H O H and साथ में सी ओ एच, ये होता है लैक्टिक एसिड बच्चों। उससे आगे carbonic acid, carbonic acid C O two plus water मिलके एच टू सी ओ थ्री बनता है। ये होता है हमारा प्यारा कार्बोनिक एसिड। अब इसके बाद अगर हम बात करें तो नेक्स्ट बड़ा ही इंपॉर्टेंट एग्जांपल है, इसका नाम है पायरुविक एसिड। पायरुविक एसिड में क्या होता है, अल्फा पोजीशन पे सी डबल बॉन्ड ओ होता है, तो C H three C double bond O C O H है पायरुविक एसिड। अब बात कर रहे हैं ग्लाइसिन की। ग्लाइसिन जो होता है उसमें क्या होता है, N H two C H two C O O H, यानी एक ही कार्बन पे carboxylic acid as well as amine group होता है। It is a type of amino acid. इसके बाद द नेक्स्ट वन इज, हाँ भाई जोश बरकरार है ना पूरा, क्योंकि बहुत सारे नाम हम करने वाले हैं, अभी तो बहुत सारे नाम और भी बचे हैं, है ना, तो साथ साथ बोलते रहिएगा, रिवीजन करते रहिएगा बच्चों। मिनी शॉर्ट सीरीज आग लगा देने वाली है यूट्यूब पे, है ना। लाइक अभी तक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक कर देना भाई, है ना, लाइक करना है, कमेंट भी करना है बच्चों। Next one is adipic acid. Adipic acid में क्या होता है, टोटल छह कार्बन होते हैं, दो सी ओ एच होते हैं और बीच में सी एच टू फोर होते हैं, यानी सी एच टू ग्रुप्स जो है मिथाइलिन ग्रुप्स चार आते हैं और दो तरफ सी ओ एच आता है। Next one is cinnamic acid. Cinnamic acid जो होता है इसमें बेंजीन होता है, फिर C H double bond C H होता है और फिर सी ओ ओ एच होता है। एल एच जो होता है लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड, इस पूरे, अ, सी ओ एच को सी एच टू ओ एच में कन्वर्ट करता है, प्लस ये यहाँ पे डबल बॉन्ड को भी रिड्यूस कर देता है। सिनेमिक एसिड की एक खास बात है। नेक्स्ट एसिड डाइकार्बोक्सिलिक एसिड में हम बात करें तो वो है ऑक्सैलिक एसिड, बड़ा ही फेमस है। ऑक्सैलिक एसिड का मॉलिक्यूलर फार्मूला होता है H two C two O four और इसमें दो सी ओ एच ग्रुप्स होते हैं बच्चों।
नेक्स्ट अगर बात करें तो इसमें आता है मेलोनिक एसिड, जिसमें बीच में जो सी एच टू ग्रुप है उस पर दो सी ओ एच ग्रुप होते हैं, इसको बोलते हैं मेलोनिक एसिड। अगर यहीं पे दो सी कार्बन है और उन दोनों कार्बन पे दो सी ओ एच आ रहे हैं, मतलब ऊपर भी एक सी ओ एच नीचे भी, तो ये सक्सीनिक एसिड होता है, क्योंकि यहाँ सक्सेसिव कार्बन पे सी ओ ओ एच आता है बच्चों। इसके बाद टार्टरिक एसिड, टार्टरिक एसिड भी बड़ा फेमस है। इसमें दो कार्बन पे सी ओ ओ एच तो है ही, अलोंग विद बेवड़ों की आन बान और शान ओ एच ग्रुप भी यहाँ प्रेजेंट होता है बच्चों। इसके बाद maleic acid and fumaric acid. Maleic acid और फ्यूमेरिक एसिड में क्या होता है, they are very similar to succinic acid, बस यहाँ पे पाई बॉन्ड आ जाता है। और मैलिक एसिड होता है सिस कॉन्फ़िगरेशन, फ्यूमेरिक एसिड होता है ट्रांस कॉन्फ़िगरेशन। चलते हैं इससे आगे। एसिड डेरिवेटिव्स में एक बहुत ही फेमस एग्जांपल है फॉस्जीन। फॉस्जीन जो होता है वो बहुत ही पॉइजनस गैस है, C O C L two, C double bond O C L two. Next one is urea. Urea क्या होता है बच्चों, N H two C double bond O N H, N H two, N H two C O N H two. Next nitrogen derivatives पे आते हैं अपन। इसमें एम आई सी बहुत ही फेमस गैस है, भोपाल गैस ट्रेजेडी में वो गैस रिलीज हुई थी, इसका नाम है एम आई सी, मिथाइल आइसोसायनेट। तो इसका स्ट्रक्चर अपने को पता होना चाहिए, C S three N double bond C double bond O, C S three N C O, it's a very famous example बच्चों। नेक्स्ट ग्रुप पे चलते हैं। अब हम बात करते हैं ग्रुप, ग्रुप नेक्स्ट ग्रुप की एरोमेटिक कंपाउंड्स की। एरोमेटिक में बेंजीन सभी को पता है, लेकिन बेंजीन पे अगर, अ, दो बेंजीन आ जाए तो उसको बोलेंगे नैफ्थलीन, तीन बेंजीन लगातार आ जाए तो उसको बोलेंगे एंथ्रासीन, है ना। एंथ्रासीन के बाद नेक्स्ट वन इज, अगर, अ, बेंजीन जैसा स्ट्रक्चर है लेकिन नाइट्रोजन है तो उसको बोलते हैं पिरिडीन। क्या बोलते हैं बच्चों? पिरिडीन। अब इसके बाद अगर फाइव मेंबर रिंग है और सल्फर वहां जुड़ा है तो उसको बोलेंगे थायोफीन। अगर वहां पे नाइट्रोजन जुड़ा है तो उसको बोलते हैं पायरोल। अगर यहाँ पे ऑक्सीजन जुड़ा है तो उसको फ्यूरान बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों? फ्यूरान। अब उसके बाद मान लीजिए बेंजीन पे लगा हुआ है N H two as well as S O three H, तो इसको बोला जाता है सल्फानिलिक एसिड। क्या बोलते हैं? सल्फानिलिक एसिड, है ना। सल्फोनिक एसिड प्लस एनिलीन का मिक्सचर है तो इसको बोलते हैं सल्फानिलिक एसिड बच्चों। इसके बाद एजुलिन। एजुलिन बहुत ही इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल है, एरोमेटिक कंपाउंड है और इसे कलर्ड कंपाउंड होता है, ठीक है। तो एजुलिन जो है इसका डाइपोल मोमेंट भी होता है, तो एजुलिन का स्ट्रक्चर यहाँ पे दिखा हुआ है। एक सेवन मेंबर रिंग है, एक फाइव मेंबर रिंग है, जिसमें कंप्लीट पाई पाई कॉन्जुगेशन है, है ना, देख सकते हो आप पाई पाई कॉन्जुगेशन। ट्रोपोन में सेवन मेंबर रिंग होती है, एरोमेटिक होती है, सी डबल बॉन्ड ओ यहाँ पे आता है। और ट्रोपोलोन के अंदर क्या होता है, वहीं पे सी डबल बॉन्ड ओ के बगल वाले कार्बन पे ओ एच आ जाता है, तो वो होता है ट्रोपो, ट्रोपोलोन। अब उसके बाद जाइलिन की बात करते हैं बच्चों। जाइलिन तीन तरह के हैं, ऑर्थो, मेटा, पैरा। जाइलिन में क्या होता है, बेंजीन पे दो मिथाइल ग्रुप्स होते हैं, या तो ऑर्थो पे या मेटा पे या पैरा पे, ठीक है। अब उसके बाद बहुत ही फेमस एग्जांपल है बच्चों डीडीटी, जो एक पेस्टिसाइड है। डीडीटी का फुल फॉर्म अगर बात करें तो ये बायोडिग्रेडेबल नहीं होने के कारण ये काफी खतरनाक हो गया था और बैन भी हो गया था।
डाइक्लोरो डाइफिनाइल टेट्राक्लोरो इथेन, है ना, तो इसका डाइक्लोरो डाइफिनाइल ट्राइक्लोरो इथेन, सॉरी, है ना, ट्राइक्लोरो इथेन। तो इसका स्ट्रक्चर यहाँ पे दिया हुआ है, ध्यान से देखिए, बेंजीन पे दो क्लोरीन लगे हुए हैं, दो बेंजीन पे तो डाइक्लोरो हुआ, दो बेंजीन है तो डाइफिनाइल, ट्राइक्लोरो आपको दिख रहा है सी सी एल थ्री, है ना, और इथेन क्योंकि दो कार्बन वहां पे प्रेजेंट है। बच्चों इससे अगला नाइट्रोबेंजीन को ऑयल ऑफ मिरबेन भी बोलते हैं, वैसे ये आता कम है पर ठीक है। नेक्स्ट, अगर दो बेंजीन पे OH ग्रुप लगा है तो अगर वो OH एक बेंजीन से डायरेक्टली जुड़े हुए कार्बन पे लगा है तो वो अल्फा पोजीशन होती है, तो इसको बोलेंगे अल्फा नेफ्थॉल, नेफ्थलीन अल्कोहल मतलब नेफ्थॉल। अगर यहीं पे OH उससे नेक्स्ट कार्बन पे जुड़ा है तो वो बीटा पोजीशन होती है, उसको बोलते हैं बीटा नेफ्थॉल। ये जो अल्फा नेफ्थॉल है, बीटा नेफ्थॉल है, इसका बीटा नेफ्थॉल का खासतौर पे प्राइमरी यूज जो आता है वो डाई फॉर्मेशन में भी आता है और ये एक टेस्ट के फॉर्म में भी काम आती है। डाइजोनियम सॉल्ट के साथ कपलिंग रिएक्शन होता है तब ये कलर आता है, इसका रेड कलर डाई ये फॉर्म करता है। बच्चों इससे आगे अगर बेंजीन पे दो OH आए तो उसमें तीन तरह के ग्रुप आते हैं। ऑर्थो पोजीशन पे अगर आए तो उसको बोलते हैं कैटिकोल, क्या बोलते हैं, कैटिकोल, है ना। अगर ये मेटा पोजीशन पे दो OH आते हैं बच्चों तो इनको बोलते हैं रिसोर्सिनोल। क्या बोलते हैं, बोलो सभी, बोलना है साथ साथ, ऐसे काम नहीं चलेगा बच्चों, चुप नहीं होना है, रिसोर्सिनोल। अगर यहीं पे पैरा पोजीशन पे आता है तो उसको बोलते हैं क्विनॉल, क्या बोलते हैं बोलो, क्विनॉल। अब उससे आगे now here comes the cresols. बच्चों क्रेसॉल्स में क्या होता है, बेंजीन पे सी एच थ्री होता है और OH होता है, और आप सभी जानते हो इसमें तीन पॉसिबिलिटी है, ऑर्थो, मेटा एंड पैरा। तो ये हुए क्रेसॉल्स। क्रेसॉल से आगे नेक्स्ट बहुत ही फेमस एग्जांपल है पिक्रिक एसिड का। पिक्रिक एसिड बहुत ही एसिडिक है, जिसका पीके वैल्यू अराउंड वन रहता है। पिक्रिक एसिड में फिनॉल पे तीन NO2 group लगे होते हैं ऑर्थो एंड पैरा पोजीशंस पे, राइट। तो बहुत ही एसिडिक कंपाउंड होता है। एक एक्सप्लोसिव कंपाउंड भी होता है जो यहाँ स्क्रीन पे आपको नहीं दिखेगा पर मैं बता देता हूं, टीएनटी ट्राइनाइट्रोटोलुइन, है ना, जो एक एक्सप्लोसिव कंपाउंड होता है बच्चों। इसके बाद सेलिसल्डिहाइड के अंदर क्या होता है, सेलिसल्डिहाइड में ऑर्थो पोजीशन पे OH एंड CHO लगा होता है एंड सेलिसिलिक एसिड में फिनॉल पे COOH लगा होता है ऑर्थो पोजीशन पे। याद रखिए सेलिसिलिक एसिड से ही बहुत ही फेमस कंपाउंड बनता है एस्पिरिन, जो एक पेन किलर होता है, एनाल्जेसिक होता है। तो अगर हम सेलिसिलिक एसिड का असाइलेशन करते हैं तो हमें हमारा क्या मिलता है, हमें अपना एस्पिरिन मिलता है, जो बहुत ही फेमस एग्जाम्पल है बच्चों। अब उसके बाद नेक्स्ट अगर बात करें तो बेंजामाइड सभी को पता है, बहुत आसान है बेंजामाइड, तो बेंजीन पे C O N H two. Next is perbenzoic acid. Perbenzoic acid में बेंजोइक एसिड की जगह परोक्सी आ जाएगा, तो सी ओ ओ एच की बजाय सी ओ ओ ओ एच आ जाएगा, सी ओ थ्री एच हो जाएगा बच्चों। Next is toluic acids. Toluic acids की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे टॉल्वीन के साथ कार्बोक्सिलिक एसिड होता है टॉल्विक एसिड्स में, जिसमें तीन वैरायटी हैं आपके सामने दिख रहा है, ऑर्थो, मेटा एंड पैरा बच्चों। इसके बाद अगर बेंजीन पे दो सी ओ एच आते हैं तो ये होते हैं थैलिक एसिड के एग्जाम्पल। जब अगर ये ऑर्थो पोजीशन पे है तो ये थैलिक एसिड होता है, अगर ये मेटा पोजीशन पे होता है तो इसको बोलते हैं आइसोथैलिक एसिड, और अगर ये पैरा पे दो सी ओ एच होते हैं बच्चों, पैरा मतलब वन एंड फोर पोजीशन पे, तो इसको बोलते हैं टेरिथेलिक एसिड। ओके, नेक्स्ट इज अगर बेंजीन पे COOH के साथ ऑर्थो पोजीशन पे NH2 लगा हो तो इसको बोलते हैं एंथ्रानिलिक एसिड। बोलो सभी, क्या बोलते हैं बच्चों? एंथ्रानिलिक एसिड। अब हम इस मंजिल के पास पहुंचते जा रहे हैं, है ना। Next one is styrene. Styrene बहुत ही फेमस एग्जांपल है। बेंजीन पे C H double bond C H two, इससे पॉलीमर भी बनता है जिसको बोला जाता है पॉलीस्टायरीन। चलते हैं अब इससे आगे। अब कुछ हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड्स हैं जो आपको पता होने चाहिए। अगर इपॉक्साइड है, थ्री मेंबर्ड इपॉक्साइड, तो उसको ऑक्सीरेन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ऑक्सीरेन कॉमनली। अगर वहीं पर रिंग का साइज फोर मेंबर्ड हो जाए, फोर मेंबर्ड साइक्लिक ईथर अगर बन रहा है तो उसको बोलते हैं ऑक्सीटेन। क्या बोलते हैं बच्चों? ऑक्सीटेन। यूरिया आप सभी ऑलरेडी जानते हैं, N H two C O N H two. अब बात करते हैं बहुत ही स्ट्रॉन्ग बेस के बारे में, जो वर्ल्ड का one of the strongest base ever है, जिसका नाम है गुआनिडीन। गुआनिडीन होता है NH2 carbon, उस कार्बन पे डबल बॉन्ड NH होता है और उधर भी NH2 होता है। अगर यहीं पे इसका छोटा सा वेरिएशन है जिसमें one of the NH2 is replaced by CH3, उसको बोलते हैं एमिडीन, उसको बोलते हैं amidine, right. The next one is benzene पे अगर NH2 आए तो उसको बोलते हैं एनिलीन, सभी जानते हैं, बहुत ही फेमस एग्जाम्पल है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है एनहाइड्राइड का, जिसमें बेंजीन पे जो कौन सा अपना थैलिक एसिड होता है उसका एनहाइड्राइड है, H2O निकलने से बनता है, उसको बोलते हैं थैलिक एनहाइड्राइड बच्चों। अब इसके बाद अगर हम बात करें the next one is phthalimide. Phthalimide में वहीं पे इमाइड आ जाता है, यानी O की बजाय NH आ जाता है, that is phthalimide. Next one is cinnamic acid, हम ऑलरेडी जान चुके हैं, राइट, जो LH उसको बेंजीन को छोड़ के पूरा रिड्यूस करता है। एंड सिनेमेल्डिहाइड में आप सभी समझ सकते हैं बच्चों, सिनेमेल्डिहाइड में यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे COH की बजाय CHO आ जाएगा। तो बच्चों यहाँ पे हमने पूरी organic chemistry के मेजॉरिटी कॉमन नेम्स जो होते हैं वो कर लिए हैं, hoping that mini short series का जो स्टार्टिंग हुआ है इसमें आपको बहुत मजा आया होगा इस पर्टिकुलर चीज में। जैसे मैंने बताया था आपको इसका पीडीएफ जो है वो टेलीग्राम पे मैंने शेयर कर दिया है, तो आप सभी जाइए। ये जो पर्टिकुलर सेशन है JEE NEET aspirants board examination के स्टूडेंट सबके लिए बहुत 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 हेल्पफुल है। अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए एंड कमेंट करके दिल खोल के कमेंट करिए और बताइए आपको ये वीडियो, ये मिनी शॉर्ट सीरीज कैसी लग रही है, कैसा लगा आपको ये पहला मिनी शॉर्ट का session. And hoping that you loved it guys, will keep on making this for you. Love you all from team ATP star Kota. Take care and God bless you.